किया है mathematics पेपर के साथ अभी मैं ततकाल के वलते यारी कर रहा हूं चीक है किस सर में आपने mathematics के साथ ब्यस्टी किया हुआ है सर मैंने 2015 में एड़िशन लिया था और वो इन्वर्शिटी के लेट होने के वज़र से मेरी 2020 में complete भी है मतलब कि तीन साल की डिगरी पांट साल में complete करके दिया है उन लोगों ने यह किये इस्टुडेंट की कोई यसु नहीं है मैंने मेरा कोई बैकलोग नहीं लागा है ना ही मैं कभी पेल लुआ हूं सर यूनिवर्सिटी ने एफिकल किते हैं चीक है तो ऐसा क्या समस्या पैदा ह है वो इस लेकिन वो टक्कर खा रहा है बटन में यह है यह है यह है अब सही है चलिए पीजिए सर जो फॉस्टियर का एक्जाम होने वाली थी तो हमारे जो रेजिस्ट्राट थे यूनिवर्सिटी के उनका नाम एक गोटाले में आ गया था जो कि कॉलेज के एक्जाम से जुरे हुए जो पेपर चपाता है उससे जुरा हुआ था तो उनको हटाने के बाद जो प्रोसेस से स्टार्ट हुई वो बहुत लंबा किती गई क्योंकि फिर उसमें प्रिंस्पल कॉलेज का जो वी सी थे उनका भी नाम आया यह प्रोसेस सब्सक्राइब कर पाएंगे सर अब मैथमेटिक्स का उप्योग हर छेतर में होता है इसमें और मैथमेटिक्स का बहुत वरा युगदान है तो मैं वहां भी अपने मैथमेटिक्स का इस्तिमाल कर सकता हूं साथ ही मैथमेटिक्स पढ़ने के दौरान एक एनालीटिकल फिंकिंग डेवलप हो जाती है जो इंटेलिजेंस ब्यूरों के लिए बहुत ही जरूरी है क्योंकि कोई भी इन्फॉर्मेशन को एनालीसिस करना सबसे पहला काम है तो मैं वहां भी इसका उप्योग कर सकता हूं इस तरह बहुत सारे काम है जहां पर मैं मैं अगर समान लेता हूं तो उसमें हमें अपने मैथमेटिक्स का हिसाब रखना जरूरी होता है साथ ही साथ अपने जो भी काड़ करते हैं उसका अगर हम हिसाब रखते हैं तो वहां भी मैस्टमेटिक्स के जरूरत होगी और वह सबसे जरूरी है कि हम अगर कोई काम कर रहे हैं तो इसका कितना उपयोग हम कर पाते हैं तो इन पांच सालों में आपने गडित के अत्रिक्त कौन कौन से मानवी गुरों मानवी मुल्यों को अपने अंदर पैदा किया या इस्किल्स पे उलब तरी असल मैंने मैथमेटिक्स पढ़ने के साथ अपनी पढ़ाई आगे कंप्टिशन की भी तैयारी जाई रखा और साथ मेरा रूची हमेशा कैमरा में इंटर्विवर वाइचा है उसको देखो साथ-साथ मैंने अपनी रूची इंटरनेशनल रिलेसंस के सब्जेक्ट में बनाए रखा इसके लिए मैंने बहुत सारे आर्टिकल्स बुक्स और इंटरनेशनल बुक्स और कुछ नॉविल्स भी पढ़े और साथ-साथ मैं कंप्टिशन की तैयारी भी करता रहा जो आगे हमें उसके दोरान मैंने साथ कुछ एक्स्ट्रा केरिकुलम में भी पार्टिसिपेट किया जो सोसल वर्क हो गए पटना के कुछ एंजियोज है जो कुछ फिरी एजुकेशन देते हैं तो मैं उनके साथ जूर के कभी कभी जब मुझे वाक्त मिलता से ट्रटे संडे को तो मैं उन्हें पढ़ा लिया करता था बच्चों को मैं ये तीन काम मैंने पर लिक किया है साथ पढ़ाई में लिए जाए करता है ठीट है आप यह बताईए कि आपने एक साधरान से ब्यस्टी के दिगरी गरी नहीं है हमारे बात बहुत से बच्चे हैं जो इंजिनिंग बैद्राउंड से और साथ में उनको वर्व करने का अनुभाव भी है हमारे लिए वो बच्चे आपकी तुलना में बहुत अच्छे हैं आपको क्यों चाहिए सर उन बच्चों के साथ मेरे अंदर भी कुछ कॉलिटी हैं जो मैं उन बच्चों से बेतर साविश कर सकता हूं जैसे मेरी समझ अंतराश्टी मुद्ध और सेक्यूर्टी से आई वी की बात है तो उसमें फिजिकल से ज्यादा मेंटल स्ट्रेंथ और मेंटल पावर की ज़रूरत है तो इस जगह पे मैं उनसे कहीं ना कहीं अच्छी परफॉर्मेंस कर पाऊंगा हम आपको आईनी में नहीं लेना चाहते हैं आप क्या करेंगे तब सर मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिस की है और मेरा पूरा आता है कि मैं सेलेक्ट होकर ही रहूंगा अगर ऐसा कुछ होता है कि अगर मुझसे कोई और अच्छे कंडिडेट्स मिल जाते हैं तो मैं सेकेंड आप्शन में मैं आगे की तयारी जिस तरह जारी रखूंगा जै क्या है आइबी के मादक्रा साओ यही में हमें एक औपटूड़ी है जो एक देश का चलती एध है यह देखने का जो कम्प्लेक्स कितना कंप्लेक्स हमारी फटार होते हैं कैसे सरकार हैंडल कंडल करती है में फटालता है कि इलाके में किस किस तरह मस्तवाइब हैं कहां के लोग और देश के भीविन छेत्रों में किस तरह की प्रोब्लम फेज करने पड़ती हैं गौवर्णमेंट को यह सब हमें कॉंट्रिब्यूट अपना सेवा करने को मौका मिलेगा जो आई वी के अलावा सायद हर बहुत कम और्गनाजेशन है जहां में यह मौका मिल पाएग से अगर पुलिस सेवा में जाता हूं तो वहां भी हमें इस तरह की मौका मिलेंगे जहां जुरक्षा के साहसाथ देश की complex administrative service को भी देशने को मिलेगा और वहां से भी मैं जान सकता हूं कि कि देश की किस तरह चलती है और public सेवा करने को मौका मिलेगा और साहसाथ state PCS से भी इच्छा को पुरा करने का पुरा चांक मिलेगा अगर हम वरतमान में आपके पास दो जोईनिंग लेटर देंगे एक आईवी एसियाईउ का देजे और एक एंगेज पुलिश सर्विसेस का यूपीस्टी आईपीस का देजे दोनों जोईनिंग लेटर आप कौन साथ जोईन करना बेहतर संगींगे सर अगर पिस्टी के साथ आईपीस है और आईवी है तो मैं वहाँ पे आईपीस ज़्यान करना चाहूँगा इसका वज़ाइए इसका वज़ाइए है कि यूपीस्टी हमें वो भास रेंज का मौका देती है जो आईवी नहीं दे पाती, आईवी एक सिमित चेतर में हमें काम करवाएगी और UPSC उससे ज़्यादा चैलेंजेवल और शांसाथ आईवी से भी बरे वर्क और आईवी में भी वर्क करने का मौका मिलेगा साथ. और आईवी से इपूटेशन होता है ना, हमारे हिजाब से तो अब बताएए लालू और नितीज इन दोनों में आपको कौन नेता बेहतर लगता है सर दोनों नेता अपनी वक्त में और अपने समय के अनुसार अपने चेतर में बहुत अच्छा किये हैं उनकी अपनी अलग अलग हातियत है लालू जी जब तक थे उन्होंने राज्य को अपनी अस्तर में जहां एक गरीब राज कहा जाता था जो बहुत ही सच्छा के दौरान राज्य को एक अलग पहचान दिलाई साथ依ा यहां पर जो बहुत सारे पिछ़रे वर्ग जो अपने अधिकारों से वंचित थे उन्हे अधिकार दिलाने में में लालू जी का विसर श्यवर घान रहा है अब आध आई पर लंगारकोना जो इन इस निटेश कॉमार जी ने जो भी जैसे सिक्षा हो महिलाओ के सिक्षा को भी से देहान दियément लड़कियों के सिक्षा को सिक्षा में अब आप में बुऩाहिए क्या होता है और नार्कोर्टे देजिजम क्या होता है और उसे रादेश के अंदर फैला कर युवाओं को ड्रग का एडिक्ट बनाना और उसे बेचे गए पैसो का इस्तमाल अल्देश के असुरक्षा के खिलाफ करना ये नार्कोर्टे रिजिजम के अंदर आता है ये मुख्ष है हमको सबसे अदर नार्कोर्टे रिजिजम किस दिशा से फेस करना पड़ता है या नार्कोर्टे रिजिजम की जुश्या भारत कहां कहां से में छेल रहा है किस किस अरिया से? पूरा पश्चमी एसिया और दक्षनी एसिया में नार्को टेरियरिज्म की बढ़ने की खत्रा बढ़ गई है। इसमें और वेस्ट में अब नया तरह से हमें जिलना पर रहा है। तो नार्को टेरियरिज्म की बढ़ा दोनों तरह से देलना है। मुझे लगता है कि इससे महिला से तक्तिकरन नहीं हो सकता है। सर यह जो कदम है वह बहुत ही जरूरी था। महिला से तक्तिकरन के लिए जरूरी था कि पहले हम महिलाओं के स्वास्त और उनके सुविधाओं का ख्याल रखें। महिलाओं का सोसन होता था। जेनरल यह ऐसा देखा गया है। खास कर हमारे राज्य के बहुत ऐसे राज्य हैं देश के जहां पर अभी भी बाल विवा प्रचली था। जो अठारा वर्स से साधी कर दी जाती है जिस वक्त वो नामान्सिक रूप से परिपूर्ण होते हैं न सारी रूप से तो वहां पर उनका सोसन होना संभावना बढ़ जाती है। तो यह 21 वर्स करने से सबसे पहला वेनिफीट होगा कि वह अपनी जिम्मेवारी और अपनी अधिकार को संभेंगे। जुसरा हमारे देश में अभी भी महिला और बच्चों की मौत में हम पिछर हुए देशों में गीने जाते हैं। इसका भी एक सबसे बड़ी वज़ा है कि कम उम्र में साधी होना जिस वज़ा से चाइल्ड मोटिलिटी और मदर मोटिलिटी रेट बढ़ी हुए। जरूरी है कि लग्यों का उम्र जो हो उचित हो जिस वक्त साधी होने के बाद वह ऐसे समस्याओं को देल सके जो एक बच्चा एक माँ बनने के बाद जो उन्हें जिलना पड़ता है। तरह कि अगर हमें कोई कमी रह गयी है तो आप हम्हें सजेश्ट करे, पूरी तरह उसके काम करूंगा और आगे त्रेणिंग के दौरा मुझे जोभी सिखाया जायेगा मैं पूरी मानदारी से पूरी महनत के सांथ उसको सिख़ऊँगा और उसको अपना यूटिलाइज करूंगा और सर मैं अब तक जो भी किया हूँ अपने मिहनत के दम पे हाया हूँ तो मुझे पूरा आता है कि मुझे आज आगे रिस्टिकेशन होगी नहीं बाती लोग पैसा देखिया हैं नो सर त्लिए ठीक है धर देवाद आपको दिन शूब रहें